सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल गुरुजी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस टेक्नलोजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तों मैं गौरव आपका बहुत बहुत सुवागत करता हूँ टेक्टॉक्स की गुरुफेश एपिसोड में और लेक्या आए हूँ आपके लिए बहुत ही कमाल की टेक्नियूज तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों वीडियो बागे बढ़ने से पहले आप सभी को बहुत बहुत शुपकाम नाय बधाई दशेरा के इस फेस्टिवल की मुझे दोस्तों उमीद है कि हम सभी ने मिलके दुनिया भर में रावन को मार गरा है लेकिन दोस्तों मज़ा तब आएगा जब हम मार लेंगे हमारे मन के रावन को उसके बाद दोस्तों जो बहुत दुनिया में शान्ती तब मज़ा आएगा होली, दिवाली, इद, दशेरा, बैसाखी, क्रिसमस सब मिलके एक साथ मनाने का दोस्तों यहां पर जो पहले अपडेट है, वो निकल के आता है गूगल की दरफ से और यहां पर दोस्तों गूगल हमको यह बताता है कि इस बार दोस्तों हुआ यह है फर्स्ट हाफ में कि इंडियन गूवर्मेंट की तरफ से उस्तों गूगल जो मिली है रिक्वेस्ट अकाउंट इंफरमेशन के लिए वो दोस्तों ज्यादा थी पिछले साल एकंपैरेजन में और यहां पर दोस्तों इस साल करीब 3843 अकाउंट के लिए सरकार ने पूचा गूगल से इंफरमेशन के बारे में और यहां पर दोस्तों गूगल जो है वो बताता है बाद में देखके अपनी पूगल से कि भईया इसकी इंफरमेशन क्या है या फिर वो सब क्या है तो यहां पर दोस्तों यहां पर अपडेट है वो निकल के आता है एक फ्री फॉलिंग कैमरा रोबोट को लेके और यह दोस्तों कैसी बहुती कमाल का कैमरा सिस्टम है जहां पर यह जो स्काइड़र्स वगर है वो उपने साथ में काम में ले सकते हैं अब हीं दोस्तों होता क्या है है sky diving का लेकिन उसके लिए time में नहीं मिल पा रहा है बहुत जल्दी शायद मैं कर पाऊंगा in fact दोस्तों कल की जो वीडियो आने वाली है नई चैनल पे वहाँ पे आपको थोड़ असा free falling वाला मेरा नजारा देखनी को मिलेगा जो कि मैंने shoot किया है और एक अच्छा एडिया है next week के लिए आपको और कमाल मिलेगा तो अगर आपने भी तक subscribe ने किया है ने चैनल को दोस्तों आप जाईए सर्च कीजे गौरण चौधरी और कर लिजिए subscribe दोस्तों अगला option है वो है यहाँ पे update दोस्तों जो निकल के आता है आपको दोस्तों एक तरीके से mandatory तरीके से मिल जाएगा fingerprint scanner का support बहुत सो लोग दोस्तों ये समझते हैं कि Apple था जिसने पहली बार दोस्तों अपने phone में लगा के दिया fingerprint लेकिन ये सही बात नहीं है दोस्तों iPhone जो था वो 5S में आया है fingerprint लेकिन उसके पहले भी कुछ phones थे जहां पर fingerprint scanner था आप दोस्तों मुझे बताओ कि वो पहला phone कौन सा था जहां पर आपको मिलता था fingerprint scanner का support दोस्तों यहां पर अगला update है वो निकल के आता है बहुत ही ऐसे कमाल के edible sensors को लेके ये दोस्तों एक ऐसे sensors है जो लगाए जाएंगे food items में और ये दोस्तों wirelessly बता देगे कि उस food item को दोस्तों temperature क्या है तो basically एक ऐसा दोस्तों device है जिसको आप बाद में खा भी सकते है अगर पेट्री चला जाएं तो को दिक्कत नहीं है और यहां पर दोस्तों यह food कितना safe है कितना दोस्तों यहाँ पर यह healthy है वो information दे पाएगा wirelessly तो यह दोस्तों बहुत ही interesting चीज है और आगे चलके सब तरफ internet, सब तरफ science दोस्तों गुसने वाली है अब वो केले या फिर संतरे आपके कितने fresh या healthy है वो आपको इस sensor सी देखने को जायद मालूम चल जाएगा तो इस रगले update है वो निकल के आता है Google Drive को लेके और यहां पर दोस्तों iOS 11 में आ गया है Apple के इंदर पहली बार file manager तो यहां पर दोस्तों जो Apple के इंदर आपको मिलती है files app वहीं पर आपको Google Drive का integration भी देखने को मिल जाएगा ताकि आप इस फाइल से बेटर तरीके से move दोस्तों कर पहे in and out cloud या फिर दोस्तों आपके normal phone के बीच में ये एक अच्छी बात है बाकि आप मुझे सिर्फ इत्ता बता है दोस्तों आप जितने भी users हो जितने भी आप iPhone ये उज़ करते हैं उसमें से आप में से कितने लोगों ने iOS 11 को update कर लिया है because दोस्तों Apple ये बोलता है कि बहुत ज़्यादा लोग जो है वो अभी तक already कर चुके है update अगर आपने किया है तो मुझे बताओ नीचे comments में दोस्तों अगला update है वो निगल के आता है यहाँ पर Apple iPhone 8 Plus को लेके मैं दोस्तों आपको बता रहा था कल कि कैसे दोस्तों फोन की बैटरी है वो फूल रही है यहाँ पर दोस्तों फोन जो हो रहा है बिलकुल यूँ और यहाँ पर दोस्तों एक और report ये कहती है हाला कि ये पूरी तरीके से सही नहीं है दोस्तों मतलब इसको भी verify नहीं किया गया है लेकिन दोस्तों report ये निकल के आती है कि शायद दोस्तों ये जो battery supplier है जहाँ पर दोस्तों battery काम में ली गई है iPhone 8 Plus में वो दोस्तों वही same supplier है जिसकी batteries फट रही थी पिछले साल Note 7 में अगर ऐसा हो जाता है कुछ दोस्तों कहना बहुत ही मुश्किल होगा देखते हैं दोस्तों आगे देल किया update निकल के आता है और Apple कर रहा है investigation तो हमको मालूप भी लेंगे और details कि आखिर क्या ये है दोस्तों जो चीजें हमको सही भी है कि नहीं है या फिर क्या risk है फिर दोस्तों क्या details है देखते हैं कि Apple हमको क्या बताता है दोस्तों यहां पर जो अगला update है वो निकल के आता है मॉस्को की तरफ से और यहां पर दोस्तों मॉस्को में CCTV cameras में add किया जाएगा face direction वाले system को जहां पर दोस्तों पता या लगाए जाएगा कि जो camera के साथ में subject से उसमें से कौन criminal है कौन criminal नहीं है तो यह दोस्तों हाला कि सभी cameras में ने लेकिन जितने में भीड़ बाड़ लाके वाले cameras है city में वहां पर यह system add कि जाएगा और यहां पर दोस्तों उम्मीद यह करते हैं मस्कों में लोग कि वहां पर शायद crime थोड़ा से इससे कम होगा जहां पर दोस्तों criminals जो बाहर खुले गुमरें उनको पकरना में काफी मजबूती मिलेगी लेकिन दिल्ली इंतजार कर रहा है 10 लाग CCTV cameras का कहां पर है कैसे हैं हमको नहीं मालूम आप अगर दिल्ली में तो बताओ कि आज तक कितने cameras लगे हैं वैसे वाइफाई का बार है दिल्ली में मुझे बताना जरूर रीचे comments में दोस्तों यहां पर अगला update है वो निकल के आता है जो आपका pin code दोस्तों है जो आपके phone वगरे पर आता है आपको वो भी add करना पड़ेगा आपको दोस्तों साथ में वो जो key है वो भी insert करनी पड़ेगी तब ही आप दोस्तों login कर पाएंगे अपने account में तो यह दोस्तों एक और extra layer है security की और यहाँ पे यह हाला कि सबी users के लिए नहीं होगा लेकिन दोस्तों कुछ जो special VIP accounts तो कह रहे हैं वहाँ पे आपको चीज़ देखनी को मिल जाएगी अब यह आपके account का जो password है वो कितना लंबा है मुझे बताना एक बार नीचे comments में 15 अक्षर, 16 अक्षर, 20 अक्षर, 22 अक्षर, 5 अक्षर, 6 अक्षर कितना बड़ा है क्या है क्या है मत बताओ लेकिन कितना बड़ा है दोस्तों बतारा और क्या आपको लगता है कि आपका password पूरा secure है मेरे को तो लगता है कि मेरा है आपका है कि नहीं अगले update है, वो निकल कहता है यहाँ पर दोस्तों, facebook जो है, वो प्लान करता है आपके चहरे को scan करने का, और यहाँ पर दोस्तों, वही बन जाएगा, बाद ने आपका password, तो यह दोस्तों, तो तो पर दोस्तों अगर आप बने आपके बादें आप पासवर्ड, तो यह दोस्त अगले अपडेट है वो निकल के आता है भाई यह हमारे आइफोन को लेकिए और यहां पर दोस्तों एक बार वापिस है ख़बर आइफोन 8 और 8 प्लस की और यहां पर टिम कुकिल दोस्तों कर दिया है क्लियर कि आपको मिलता है आइफोन 8 या फिर 8 प्लस में दोस्तों basically iOS 11 के इंदर हिंदी वाला डिक्टेशन तो यह बहुत ही कमाल की बात है जहां पर दोस्तों हम हिंदी में जो बोलेंगे वो फोन में आपके छप जाएगा काफ़ी इंटरस्टिंग चीज है लेकिन यह दोस्तों हमको third party keywords के through भी मिल रहा था अब बस यह है iPhone 8 की कहानी अच्छी बा बहुत ही एक धमाकेदार न्यूज है जहां पर HMD Global यह बोलते हैं कि Nokia के दोस्तों अभी तक जितने भी फोन से मार्केट में सभी को Android Oreo तो मिलेगा ही मिलेगा लेकिन दोस्तों उनको मिलने वाला है Android का upcoming Android P अब यह मालूम ही नहीं है कि P होगा के नहीं होगा लेकिन दोस्तो और 8 के लिए अब यहां पर दोस्तों Android P का क्या मतलब होगा Android पेड़ा या Android पेठा या Android फिरनी क्या दोस्तों होगा मुझे बताना जरूर नीचे कॉमेंट्स में है दोस्तों बस यही ताज के दारे अपडेट्स में जूम में देगे पूर पसंद आया होगा अगर आपको पर साला सुचाव हो तो आप नीचे कमेंट करना मत भूलीगा अगर आपने इस वीडियो को भी तक लाइक के शेयर नहीं किया तो लाइक बिर दीजिए शेयर भी कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब परना लोकली मत भूलिएगा क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना ऐस वीडियो लेके आता रहता हूँ खिलाल के लितना ही दोस्तों जै हिंद वंदे मातरम